भारतीय जनता पार्टी के नेता खुल के महाराष्ट्र और Jharkhand के चुनावों में जहर उगल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं और जनता को भ्रमित कर रहे हैं, मगर उन पर लगाम लगाने वाला कोई नहीं है। न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। राहुल गांधी बात करते हैं संविधान की कि किस तरह से इस देश के जनमानस को संविधान के जरिए इंसाफ मिलेगा, मगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्या कहते हैं? आपकी बेटी को घुसपैठिए उठा के ले जाएंगे या आपकी बेटी को JMM और congress घुसपैठियों को दे देगी। मुख्यमंत्री adityanath Jharkhand और महाराष्ट्र जाकर बांग्लादेशी घुसपैठियों की बात कर रहे हैं। ये भूल गए कि अगर ये बांग्लादेशी घुसपैठिए भारत के अंदर मौजूद हैं तो हमारी सीमाओं पर सुरक्षा इतनी कमजोर क्यों है। मगर हां, जहर खुल के उगला जा रहा है दोस्तों। मैं आपको बतलाना चाहूंगा दोस्तों, मुख्यमंत्री adityanath और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की चुनावी सभाएं शुरू हो गई हैं और हर जगह हर जगह ऐसे बयानात दिए जा रहे हैं जो भ्रमित करने वाले हैं, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ समाज के ताने बाने को बर्बाद करना है। विपक्ष की चुनौती मुश्किल हो जाती है, मगर विपक्ष भी अपने दम पर पोल खोल करने की कोशिश कर रहा है। सबसे पहले दोस्तों मैं चाहूंगा कि आपका ध्यान खींचूं कि मुख्यमंत्री adityanath ने Jharkhand में जाकर क्या कहा। मुख्यमंत्री adityanath कहते हैं कि आप माफिया के खिलाफ क्यों हैं? यह माफिया जनता का खून चूस रही है। वो आगे बांग्लादेशी घुसपैठियों का भी जिक्र कर रहे हैं। बकौल मुख्यमंत्री adityanath, इन्हीं बांग्लादेशी घुसपैठियों को हेमंत सोरेन की सरकार ने बसाया है। सुनिए क्या कह रहे हैं मुख्यमंत्री adityanath.
मुझसे कहते हैं योगी जी आप माफिया के खिलाफ इतना ज्यादा क्यों हैं? मैं कहता हूं भाई ये गरीबों का खून चूसते हैं, ये गुंडागिर्दी करते हैं, अराजकता फैलाते हैं। और Jharkhand में बालू माफिया, खनन माफिया, भू mafia, coal mafia, land mafia और अब तो बांग्लादेशी घुसपैठियों को, रोहिंग्या को यहां पे घुसा करके Jharkhand मुक्ति मोर्चा की सरकार ने यहां पे लब जिहाद और लैंड जिहाद को भी यहां पर डेमोग्राफी चेंज करने की एक साजिश का हिस्सा बना दिया है।
मुख्यमंत्री adityanath शायद ये भूल गए हैं कि केंद्र सरकार भारतीय जनता पार्टी की है। बीएसएफ अर्धसैनिक बल गृह मंत्री अमित शाह को रिपोर्ट करते हैं। इसीलिए अगर आज की तारीख में बांग्लादेशी बसे हुए हैं या बांग्लादेशी घुसपैठियों का प्रवेश हो गया है तो इसकी ज़िम्मेदारी किसी और की नहीं, भारतीय जनता पार्टी सरकार और देश के गृह मंत्री अमित शाह की है। मगर वो जानते हैं कि इन्हें कटघरे में कोई नहीं रखेगा। ये जो मर्ज़ी बोल सकते हैं और इन पर कोई अंकुश नहीं है। इसीलिए इस तरह की बातें करते हैं। आपको याद है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या कहा था? प्रधानमंत्री ने यह तक कह दिया था कि आपकी बेटी को घुसपैठियों को दे देंगे। एक शर्मनाक बयान। यानी कि अब बात यहाँ तक आ गई है। सबसे बड़ी बात अगर बांग्लादेशी घुसपैठी अंदर हैं, जिसका ज़िक्र प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री adityanath कर रहे हैं तो ये देश के अंदर घुसे कैसे? सुनिए प्रधानमंत्री ने क्या कहा था।
JMM congress आरजेडी ने तुष्टीकरण की नीति को चरम पर पहुँचा दिया है। ये तीनों दल सामाजिक ताना बाना तोड़ने पर आमाद है। ये तीनों दल घुसपैठिया समर्थक है। बांग्लादेशी घुसपैठियों के वोट पाने के लिए ये इन घुसपैठियों को पूरे Jharkhand में बसा रहे हैं। जब स्कूलों में सरस्वती वंदना तक पर रोक लगने लगे तो पता चलता है कि खतरा कितना बड़ा है।
इसी मुद्दे पर congress ने तल्ख तेवर अपनाए। सुनिए इसके जवाब में पवन खेरा क्या कहते हैं। बकौल पवन खेरा, अगर आज की तारीख में बांग्लादेशी अंदर हैं तो इसकी ज़िम्मेदारी किसकी है? और सबसे बड़ी बात, मुद्दों से भटकाने का प्रयास क्यों कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता? पवन खेरा।
दोस्तों, सर्दी बढ़ रही है धीरे धीरे बढ़ रही है, पारा धीरे धीरे गिर रहा है, लेकिन प्रधानमंत्री के भाषा का स्तर बहुत तेजी से गिर रहा है, लगातार गिर रहा है और वो खुद गिरा रहे हैं। लोकसभा चुनाव से पहले आपने देखा कि कैसे हार के डर से प्रधानमंत्री वोट पाने के लिए समुदायों में, जातियों में जहर घोल के वोट हासिल कर रहे थे, मांग रहे थे, नहीं मिले वो अलग बात है। आज मिलीजुली सरकार एक बैलगाड़ी की तरह समझौते कर करके चला रहे हैं। अब Jharkhand और महाराष्ट्र में वही स्थिति, आपने, आपको याद होगा, मैं फिर याद दिला दूँ, लोकसभा के वक्त इंडिया वाले भैंस खोल के ले जाएँगे, इंडिया वाले मंगलसूत्र छीन लेंगे, इंडिया वाले ये कर देंगे, इंडिया वाले वो कर देंगे, मीट मछली मुसलमान मंगलसूत्र सब हथकंडे अपना लिए, फिर भी ढाक के वही तीन पात आज गठबंधन की सरकार चला रहे हैं। महाराष्ट्र और Jharkhand में स्थिति इनकी और बुरी है, इन्हें मालूम है कि वो हार रहे हैं, तो अब भाषा का स्तर देखिए। अब कहते हैं इंडिया गठबंधन घुसपैठियों की सरकार है, आपकी बेटी छीन लेंगे, आपकी रोटी छीन लेंगे।
सरकार 11 साल से आप चला रहे हैं केंद्र में, बॉर्डर की सिक्योरिटी आपके अंडर है, तो इंडिया गठबंधन कैसे घुसपैठियों को ला रहा है, जरा ये समझा दीजिए। इतनी कमजोर व्यवस्था है सीमाओं पर, ये सर्टिफिकेट आप किसको दे रहे हो? बीएसएफ को दे रहे हो, किसको दे रहे हो? होम मिनिस्टर को दे रहे हो, राजनाथ सिंह जी को दे रहे हो, दे किसको रहे हो? अपनी खुद की विदेश नीति को कोस रहे हो। आपका अमित शाह से क्या झगड़ा है क्या नहीं, उसमें हमें कोई मतलब नहीं, लेकिन कहना बेटी को और सुनाना बहू को, इससे तो बाज आइए। आप कहे हमें रहे हैं, सुना तो अमित शाह को रहे हैं। इस तरह से यूँ सार्वजनिक तौर पे अपने ही गृह मंत्री को अपमानित मत कीजिए और भाषा का स्तर सुधारिए। ये जो डायलॉग हैं आपके, ये प्रधानमंत्री के स्तर को शोभा नहीं देते। ये डायलॉग, ये स्क्रिप्ट, ये भाषा शैली एक सी ग्रेड की हिंदी फिल्म के बहुत ही सस्ते विलेन के डायलॉग्स होते हैं, या आपके स्तर पे शोभा नहीं देते।
मुख्यमंत्री adityanath ने यह भी कहा कि अब दंगे नहीं होते, कावड़ यात्रा जो है बहुत ही सामान्य तरीके से निकल जाती है। क्या मुख्यमंत्री adityanath बहराइच को भूल गए हैं? बहराइच में आखिर क्यों दंगे हुए, क्या वो भूल गए हैं? और सबसे शॉकिंग बात, बहराइच के दंगों में पुलिस का हाथ भी सामने उभर कर आया है। याद कीजिएगा दैनिक भास्कर का यह स्टिंग ऑपरेशन जिसमें दंगाई कह रहे थे कि हमें पुलिस ने सिर्फ दो घंटे दिए वरना हम पूरे महाराजगंज को आग लगा देते। ये सब हो रहा है मुख्यमंत्री adityanath के निजाम में, उनके शासन में, और वो कहते हैं कि अब दंगे नहीं हो रहे हैं। पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने बाकायदा दैनिक भास्कर के उस स्टिंग ऑपरेशन का जिक्र किया है जिसका वीडियो आपकी स्क्रीन पर है। वो कहते हैं, धिक्कार है ऐसी भाजपाई राजनीति और सत्ता की भाजपाई भूख पर जो सियासत के लिए देश के भाईचारे के बीच दंगा कराने की साजिश करती है। बहराइच हिंसा के मामले में हर दिन नए खुलासे हो रहे हैं जिनसे भाजपा मुँह दिखाने लायक नहीं रही। भाजपा के विधायक ही भाजपाइयों पर साजिश करने का एफआईआर कर रहे हैं और दंगाई छुपे कैमरे के सामने सच उगल रहे हैं। बड़ा सवाल यह दोस्तों, क्या इन सवालों का जवाब है मुख्यमंत्री adityanath के पास? इस खबर पर गौर कीजिए क्योंकि इस पर भी टिप्पणी की है पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने। आपसी विवाद के बीच पत्रकार की चाकू गोली मारकर हत्या, फतेहपुर में वारदात, एक साथी गंभीर रूप से घायल, हमलावर फरार। उन्होंने बाकायदा एक पत्रकार के वीडियो का जिक्र किया है दोस्तों, जिसमें उसे अधनंगा करके मारा जा रहा है। अखिलेश कहते हैं, एक पत्रकार की हत्या, पत्रकारों पर दबाव बनाना, पत्रकारों को महीना बांधना, पत्रकारों पर एफआईआर कराना, पत्रकारों को निर्वस्त्र करके मारना, पत्रकारों को अवांछित पेयपान कराना। भाजपा राज में मीडिया के मनोबल के एनकाउंटर का हर हथकंडा अपनाया जा रहा है। मीडिया कहे आज का नहीं चाहिए भाजपा। और फिर मुख्यमंत्री adityanath कहते हैं दंगे नहीं होते, लॉ एंड ऑर्डर सब दुरुस्त है।
जबकि आप जानते हैं दोस्तों, उत्तर प्रदेश में बार बार ऐसी मिसालें सामने पेश आ रही हैं। अभी कुछ ही दिनों पहले की मिसाल थी, एक महिला कांस्टेबल करवा चौथ वाले दिन, सही सुना आपने, करवा चौथ वाले दिन बाहर जाती है, उसके साथ बदतमीजी होती है और ये लॉ एंड ऑर्डर पर लगातार सवाल खड़े कर रही है। और मुख्यमंत्री adityanath क्या कर रहे हैं? Jharkhand जाकर कह रहे हैं कि आपके राज्य की डेमोग्राफी बदल रही है, यानी कि हिंदुओं की संख्या कम होती जा रही है। बड़ा प्रश्न ये, एक बार फिर 11 साल हो गए आपको सत्ता में, अब भी आप कुछ नहीं कर पाए। सुनिए, डेमोग्राफी बदलने पर क्या कह रहे हैं मुख्यमंत्री adityanath.
जिस प्रकार की घुसपैठ ये लोग करवा रहे हैं बांग्लादेशी घुसपैठियों का, जिस प्रकार की घुसपैठ इन लोगों ने रोहिंग्या का Jharkhand के अंदर कराना प्रारंभ किया है, अगर डेमोग्राफी चेंज इसी प्रकार की होगी, आज ये लोग यात्रा रोक रहे हैं। बहनों और भाइयों, आने वाले समय में घरों के अंदर घंटी और शंख भी नहीं बजाने देंगे। और इसलिए आवश्यकता है आपसे कहने के लिए आए हैं, भाजपा को लाइए, एक रहिए और नेक रहिए।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इसी तरह से बांग्लादेशी घुसपैठियों का हवाला दिया। मैं समझना चाहता हूँ दोस्तों, यही काम लोकसभा के चुनावों के दौरान किया गया था कि तुम्हारी एक भैंस जो है घुसपैठियों को दे दी जाएगी, ज्यादा बच्चा पैदा करने वालों को दे दी जाएगी, तुम्हारा मंगलसूत्र घुसपैठियों को दे दिया जाएगा। और उसके बाद अब यहाँ पर बात की जा रही है कि आपकी बेटी को घुसपैठियों को दे दिया जाएगा। यह अपने आप में कितना शर्मनाक बयान है, यह सोच अपने आप में कितनी शर्मनाक है। और फिर प्रधानमंत्री खुलकर कहते हैं कि बांग्लादेशी घुसपैठिए आ गए हैं। तो सवाल यह कि आप 11 साल से कर क्या रहे हैं? कितनी आसानी से बांग्लादेशी घुसपैठियों का जिक्र यहाँ प्रधानमंत्री कर रहे हैं, आप खुद सुनिए।
ये आपकी रोटी भी छीन रहे हैं, ये आपकी बेटी भी छीन रहे हैं और ये आपकी माटी को भी हड़प कर रहे हैं।
आज चाहे प्रधानमंत्री हो या मुख्यमंत्री adityanath, उन्हें इन सवालों का जवाब देना होगा कि आखिर महिला अस्मिता और महिला सुरक्षा का मुद्दा क्यों भाजपा शासित राज्यों में इतना ज्यादा चिंताजनक बना हुआ है।
लॉ एंड ऑर्डर को लेकर आपको सवालों के जवाब देना पड़ेगा। और अखिलेश यादव इसी मुद्दे को लेकर पोल खोल रहे हैं। मैं आपको बतलाना चाहता हूं दोस्तों, इस वीडियो में एक पूर्व सैनिक की पिटाई उत्तर प्रदेश पुलिस ने की। इस पर देखिए क्या कह रहे हैं अखिलेश यादव। अखिलेश कहते हैं, सेना में मेडल पाए एक फौजी के साथ उत्तर प्रदेश में जैसा हिंसक व्यवहार किया गया वो घोर आपत्तिजनक और निंदनीय है। मुख्यमंत्री जी कम से कम फौजियों के सम्मान में तो न्याय करें। देखना है पूरा थाना सस्पेंड होता है या फिर उस पर बुलडोजर चलाया जाता है। और यह कहां हो रहा है दोस्तों, और किसके साथ हो रहा है? फौजियों के साथ। याद कीजिएगा दोस्तों क्या हुआ था मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में फौजी अपनी महिला मित्रों के साथ जा रहे थे और उनके साथ गुंडों ने सामूहिक दुष्कर्म किया था। यह तमाम चीजें हो रही थी, मगर साहब मजाल है मीडिया अपने फौजियों के पक्ष में सामने उभर कर आए। ये सारी चीजें हो रही थी। और यही नहीं, लॉ एंड ऑर्डर जिसकी दुहाई मुख्यमंत्री adityanath देते हैं, क्या वो बतला सकते हैं और अखिलेश यादव के इन सवालों का जवाब दे सकते हैं? अखिलेश यादव दिवाली के बाद हुई चोरियों का जिक्र कर रहे हैं। उनका बयान आपकी स्क्रीन पर, वो कहते हैं, भाजपा राज में अपराधियों ने उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था का शटर और लॉकर सब तोड़ दिया है। सरकार छुट्टी पर है और अपनी हिस्सेदारी का त्योहार मना रही है। क्या हुआ है लखनऊ में, किस तरह से गहनों की दुकान में चोरी हो गई, वो भी दिवाली के बाद, उसकी एक छोटी सी झलक देखिए आप दैनिक भास्कर की इस रिपोर्ट में।
लखनऊ के इंदिरा नगर इलाके में शुक्रवार शनिवार की रात चोरों ने ज्वेलरी शॉप का शटर तोड़कर 15 लाख के गहने चोरी कर लिए। दिवाली के ठीक एक दिन बाद रात को इस घटना को अंजाम दिया गया। राजकुमार वर्मा की सुगामऊ स्थित प्रांजल हाइट्स के बेसमेंट में शुभ ज्वेलर्स नाम से दुकान है। शुक्रवार रात वो दुकान बंद करके घर चले गए। अगली सुबह दुकान पहुंचे तो शटर व चैनल टूटा हुआ मिला।
इन सवालों के जवाब मुख्यमंत्री adityanath नहीं देंगे। बाकायदा अखिलेश यादव ने उन तमाम घटनाओं का जिक्र किया जो UP में हो रही हैं। बहराइच बाराबंकी में क्या हुआ सब जानते हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस की क्या भूमिका थी सब जानते हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस पर कोई सवाल नहीं हो सकते, उन पर कोई लगाम नहीं है, वो जो मर्जी आता है वही करते हैं। उन पर सवाल करना देश के साथ गद्दारी है। क्या इन सवालों के जवाब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या मुख्यमंत्री adityanath देंगे, या ले दे के नफरत, जहर और झूठ के सहारे अपनी राजनीति करते रहेंगे? Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।